दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Vivo के नए brand new smartphone lineup के बारे में Vivo X50 series के बारे में जो हाली में चाइना में launch हुई है उमीद करी जा रही है कि दीरे दीरे करके बाकी सारी countries में भी launch होगी इंडिया में भी जल्दी ये phone launch हो सकता है तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Vivo X50 series के बारे में तीन phones launch हुए है X50, X50 Pro and X50 Pro Plus कुछ बहुत ही interesting features आपको मिलता है इन phones में तो इस वीडियो को end तक जरूर देखें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ तीनो ही phones में आपको glass, front और back वाले designs देखने को मिलेंगे Gorilla Glass की कौन सी protection है यह तो अभी specify नहीं करी गई है लेकिन हम उम्मीद कर रहे है कि कम से कम आपको Gorilla Glass 5 की protection तो मिली जाएगी and I think X50 Pro Plus में आपको Gorilla Glass 6 की protection मिलेगी This is just a guess लेकिन हाँ यहाँ पर यह confirmation है कि dual front and back glass design आपको यहाँ तीनों फोन में देखने को मिलेगा तीनों ही phones में आपको stereo speaker setup मिलता है तीनों फोन में आपको quad cameras मिल जाएगे और तीनों ही phones में इस बार single punch hole selfie camera setup दिया गया है unfortunately तीनों में से किसी भी phone में आपको 3.5 mm jack नहीं मिलेगा तीनों फोन में आपको USB Type-C ports मिल जाते हैं और जो Vivo X50 है उसमें आपको flat display मिलता है जबकि Vivo X50 Pro और X50 Pro Plus में आपको curved displays देखने को मिलेगे अब दूस्तों बात करेगा डिस्पले के बारे में तो तीनों ही phones में आपको Full HD plus resolution वाले display मिलेंगे तीनों ही phones में जो display का size है वो भी same है 6.56 inches की display आपको मिलेगी लेकिन यहाँ पे refresh rate में थोड़ा सा फर्क है जो Vivo X50 है वो 90 Hz के refresh rate के साथ आता है जबकि Vivo X50 Pro और X50 Pro Plus में आपको 120 Hz का refresh rate देखने को मिलता है with 240 Hz touch sampling rate तो यह difference आपको मिल जाता है otherwise तीनों ही phones में आपको AMOLED displays देखने को मिलते हैं यानि की बहुत ही कमाल का viewing experience आपको मिलेगा और जैसा कि हमने आपको बताया front side में आपको उपर की तरफ single punch hole selfie camera वाला design देखने को मिलेगा और दोस्तों high refresh rate के साथ-साथ यह तीनों ही phones HDR10 plus को भी support करते हैं अब दोस्तों बात कर लेते हैं processors के बारे में तो यहां तीनों ही phones 5G smartphones हैं लेकिन processor के मामले में आपको difference देखने को मिल जाएगा Vivo X50 और X50 Pro में आपको Snapdragon 765 processor मिलता है जबकि Vivo X50 Pro Plus में आपको Snapdragon 865 processor मिलता है यानि कि जो 765 वाले दोनों phones हैं वो सब 6 GHz को support करते हैं और जो X50 Pro Plus है जिसमें आपको Snapdragon 865 processor मिलता है वो phone millimeter wave को support करता है when it comes to 5G connectivity अगर हम RAM और storage variants की बात करें तो तीनों ही phones में आपको 8GB की RAM वाले variants मिल जाते हैं लेकिन X50 Pro Plus में आपको 12GB RAM वारा variant भी मिलेगा और storage की अगर हम बात करें तो तीनों ही phones में आपको UFS 2.1 storage देखने को मिलती है unfortunately यहाँ X50 Pro Plus में भी हमें UFS 3.0 storage देखने को नहीं मिलती which is very sad honestly क्योंकि काफी सारे smartphones in fact जो flagship smartphones हैं उसमें आपको UFS 3.1 storage देखने को मिल जाती है मतलब that is the highest standard in some flagship phones लेकिन यहाँ पे आपको UFS 2.1 storage ही मिल रही है खेर 128GB और 256GB storage आपको मिल जाएगी तीनों ही phones में लेकिन 12GB RAM वाला variant आपको मिलेगा X50 Pro Plus में अब दोस्तों बारी आती है सबसे interesting part की और वो है cameras तो इस बार वीवो ने कुछ बिलकुल नया करने का decide किया है when it comes to cameras in the X50 lineup और अगर हम यहाँ पे सबसे पहले वीवो X50 Pro के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको Samsung का brand new GN1 sensor मिलता है 50MP का in the Vivo X50 Pro Plus और यहाँ पे आपको इस phone में 8MP का periscope lens मिलेगा 13MP का portrait lens मिलेगा और 8MP का ultra wide angle lens मिलेगा selfie camera की बात करें तो 32MP का selfie camera दिया गया है इस phone में लेकिन जो इसका rare camera है उसमें एक बहुती कमाल की technology इस बार दी गई है especially for shooting videos which is called gimbal OIS अभी तक आपने super steady OIS के बारे में सुना होगा जो Samsung के phones में आता है जो बहुती बढ़िया तरीके से आपकी videos को stabilize करता है लेकिन यहाँ पे gimbal OIS को implement किया गया है in the Vivo X50 Pro Plus यानि कि चाहे आप किसी भी situation में अपनी video को shoot कर लें आपकी video हमेशा stabilize डियाएगी चाहे आप चल रहे हों चाहे आप दौड रहे हों या फिर जल्दी जल्दी चल रहे हों, sprint कर रहे हों कैसी भी situation हो आपको इस gimbal OIS technology के मदद से बहुत stable videos देखने को मिलेंगी और Vivo ने product launch के time पे इसका एक demo भी दिया था यह technology Apex में आनी वाले थी जो Vivo का concept smartphone था लेकिन आप finally हमें यह feature देखने को मिल रहा है in the Vivo X50 Pro Plus तो gimbal OIS बहुत ही interesting है हम बहुत excited है इसे test करने के लिए और compare करने के लिए iPhone के cinematic stabilization और Samsung के super steady OIS के साथ क्योंकि अभी तक यह दोनो standards सबसे अच्छे माने जाते हैं when it comes to stabilization of videos in smartphones और अगर हम बात करें बाकी दोनो phones के बारे में यानि की X50 Pro और X50 के बारे में तो वहाँ पर आपको 48MP के sensors मिलता है 48MP का quad camera setup मिलता है with Sony IMX598 sensor जी हाँ यह brand new sensor है Sony का अभी तक हमने Sony IMX 586 ही देखा है लेकिन यहाँ पर आपको Sony IMX598 देखने को मिलता है in vivo X50 and X50 Pro और यहाँ पर भी आपको selfie cameras 32MP के मिल जाते हैं इन दोनों smart phones में just like the vivo X50 Pro Plus और दोस्तों वीडियो के मामले में इन तीनों ही phones पर आप 4K वीडियो shoot कर सकते हैं 60fps पर लेकिन जो gimbal OIS का feature है वो सिर्फ X50 Pro Plus पर available है तो आपको सबसे बढ़िया stabilized footage मिलेगी on the vivo X50 Pro Plus और जैसा कि हमने आपको बताया बहुत excited है हम कि ये phone जल्दी से इंडिया में launch हो ताकि हम इस feature को test कर पाएं अलग-अलग conditions में और finally दोस्तों बात कर लेते हैं battery life के बारे में तो यहां पे तीनों phones में आपको fast charging का support मिल रहा है 33W की charging आपको मिल रही है Vivo X50 Pro और X50 पर लेकिन 44W की charging आपको मिलेगी Vivo X50 Pro Plus पे battery capacity की बात करें तो 4200 mAh की battery है on Vivo X50 and 4300 mAh की battery है on Vivo X50 Pro and X50 Pro Plus तो when it comes to battery life and when it comes to fast charging I think यहां पे किसी को भी कोई issue नहीं होने वाला है अगर आपके battery जल्दी drain भी होगी तो यार या तो आपके पास 33W charging का option है अगर आप X50 या X50 Pro लेते हो और आपके पास 44W का option भी आ जाएगा अगर आप Vivo X50 Pro Plus consider करोगे तो बहुती कमाल के features हैं यह बहुती बढ़िया power packed smartphone lineup है यह Vivo की तरफ से और हम जल्दी उमीद कर रहे हैं कि यह सारे phones भारत में launch होंगे अब finally हम आपको बता देते हैं pricing के बारे में चाइना में क्या price है इन phones का directly convert करके आपको rupees में हम बता देंगे और इस वक्त आप अपनी screen पर directly converted prices को देख सकते हैं तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो price to performance ratio है वो कैसा है और इस price range में जो आपको बाकी phones मिल रहे हैं इस समय in the Indian market उनके comparison में Vivo X50 lineup किस तरह से बहतर है या किस तरह से आगे पीछे मतलब आप समझ जाएंगे comparison आप कर सकते हैं खेर that's it guys यह था एक quick video Vivo X50 के बारे में Vivo X50 lineup के बारे में आपको एक video कैसा लगा आपको एक phones कैसा लगे हमें comments में जरूर बताएं और अगर आपको एक video पसंद आई है तो इससे जरूर लाइक करें शेयर करें Mr.Phone Indy के YouTube चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले बेल आइकन पर टैप कर दे और हम आप से मेलेंगे बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद